इंदौर में प्रवासी भार्टियों का सम्मेलन सफल रहा, टीस रह गई तो इतनी की प्रधानमंत्री नरींद्र मोदी के कारिक्रिम के दौरान कई महमान विदेशी महमानों को हॉल में जगे नहीं मिली, मुख्यमंत्री शवराज सिंग चोहान को मंच से दो बार माफी भी मा इस करती है, और आपको बता दे कि इंदौर विकास प्रदिकरन की बोड बैठक में 10,000 लोगों की बैठक शमता वाले कन्वेंशन सेंटर बनाने के प्रस्ताव को मन्जूरी दी गई है, बता दे हैं कन्वेंशन सेंटर सुपर कोरिडोर पर बनेगा, इसके लिए स्कीम 172 मे जगह चिन्हत की गई है, इसके बनने में 300 करोड रुपे की लागत आई की, इसे बनाने के लिए राष्ट्य स्तर की कंपनियों से चर्चा की जा रही है, जनवरी मह में इंदौर में हुए NRI सम्मेलन के आखरी दिन, मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान ने इंदौर में इसके बनाय जाने की घोष्टना की थी, इस संबंध में उन्होंने आईडियाक्ष जैपाल सिंग चावडा को निर्देशित भी किया था, इसके बाद से ही आईडिया नया कंवेंशन सेंटर बनाने की तैयारी में जुड़ कया था इंदौर वितास पादिकरन शेहर के विकास के लिए कृट संकल्पित है और हम लगातार उस दिशा में बढ़ रहे हैं पिछले दिनों प्रवासी भारती संवेलान में मानी मुख्यमुत्री जी ने 10,000 की सिटिंग वाला कंवेंशन सेंटर बनाने की जो गोशनक की थी उसके पालन में आज बोर्वाड की बेठेका आई जिती थी और पिछले दिनों हमने हमारे सारे जन प्रतिमीजियों परचासनी अधिकारियों के साथ ने एक दोरा किया था कि इंदौर शेहर में कहां ये इस्थान उप्यूप्त हो सकता है वो एक सो बहुत्तर नंबर इसकी हमारी जो है सुपर कोईडोर पर वो इस्थान सबने उप्यूप्त माना और उसी विशेग को आज बोर्ड में रखा गया था बोर्ड के समस्त सदस्यों ने एक सवर में ये कहा है कि सबसे उप्यूप्ति स्थान है उसमें उन्होंने एक बात और जोड़ी ही कि पहले ये दस हेक्टियर भूमी थी, इसको 17 हेक्टियर तर ले जाना चाहिए, दस हेक्टियर में पहले बनाना चाहिए और साथ हेक्टियर महां भविशी के लिए आरक्षित करना चाहिए, और उसके लिए हम शिघरी कंसर्टेंट निक्त करेंगे, डेश के प्रमुख कंपनिया जो इस काम करती हैं, उनके प्रजेंटिशन के लिए बुलाएंगे और जो सरवाद्धिक सब लोगी सेहमती होगी उस पर हम आगे बढ़ेंगे और उसको फिर उस काम के लिए निफ्ट करेंगे